हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी रिजल्ट अड़ा, दोस्तो आज हम फिले कर आए हैं नई जौब की जानकारी, लेकिन इससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को हिट कर दें, जिससे आपको सभी लेटेस जौब का नोटिफिकेशन सब से पहले मिल सकें, तो चलिए बात करते हैं, जौब के बारे में, जो National Institute of Electronics and Information Technology में है, नेलेट में, दोस्तो अगर पोस्ट नेम की बात करें, तो इसमें Scientist C, Scientist D की पोस्ट है, टोटल नमबराव वेकेंसी की बात करें, तो Scientist C के लिए 42 वेकेंसी हैं, Scientist D की लिए 14 वेकेंस हैं, टोटल नमबर आप पोस्ट की बात की जाए, तो टोटल 56 पोस्ट हैं इसमें, दोस्तो अगर Education Qualification की बात की जाए, तो इसमें Candidate को BE या B.Tech या M.E.M.Tech होना चाहिए, Computer Science Engineering में, या Computer Engineering, या Computer Technology और Information Technology में, या फिर Computer Science and Information Technology में, या फिर Computer Application या MCA होना चाहिए, दोस्तो अगर Application Feast की बात की जाए, तो Journal Category और OBC Category के लिए 600 रुपे फीज है, और SC, ST, PWD, Women Category के लिए 300 रुपे फीज है, अगर Payment Board की बात की जाए, तो Application Fee आप Online Payment कर सकते हैं, अगर Payment Board की बात की जाए, तो इसमें Online Payment होगा, दोस्तो अगर Important Date की बात करें, तो Form मन्ने की जो Date है, 20 November 2018 स आप इससे पहले Form को ज़रूर Fill Up कर दे, मैंने Link Description में दे दिया, आप वहाँ पर जाकर Detail में चेक कर सकते हैं, दोस्तो अगर Job Location की बात करें, तो देल ही है, अगर Selection Process की बात करें, तो Selection जो है Return Exam और Interview Based है, दोस्तो वीडियो देखने के लिए और हमारा साथ बने रहने के ल नवाट